नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे मार्कशीट के बारे में। पिछले कुछ दिनों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आए हैं वो हॉल टिकट के ऊपर आए हैं और दूसरे नंबर पे अगर कोई आता है टॉपिक जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं तो वो है मार्कशीट। मार्कशीट उनकी घर पर नहीं आई या मार्कशीट में कोई दिक्कत है, क्या करे और क्या नहीं करे, क्या उसका सॉल्यूशन है। तो इसके ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन सही भी हैं क्योंकि अभी पिछले दो से तीन वीक में काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका जून 2022 का रिजल्ट कंप्लीट हुआ है और उसके बाद अब वो मार्कशीट का इंतज़ार कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि सभी तरीके के जो क्वेश्चन हैं आपके उनको लेने की भी कोशिश करूं और उनका सॉल्यूशन भी आपको बताऊं। उसके अलावा भी कोई क्वेश्चन बच जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और आप जो इस समय स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे वो असल में एक रजिस्टर्ड पोस्ट है जिसमें आपकी जो मार्कशीट है वो भेजी गई थी। कुछ साल पहले का है, हो सकता है कि अब जो ये बॉक्स है, जो ये टेम्पलेट है उसको चेंज कर दिया गया हो, चाहे कलर चेंज कर दिया गया हो या इसका साइज चेंज कर दिया हो, लेकिन लगभग इस तरीके का ही आपको टेम्पलेट दिया जाता है जिसके अंदर आपकी मार्कशीट जो है, मार्कशीट और आपकी प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो है घर पे आती है। इसमें एक चीज़ नोट करने वाली है ये है कि स्पीड पोस्ट के जरिए इसको भेजा गया है और साथ ही साथ आपको भेजा कहाँ से गया है वो देखना जरूरी है। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो रजिस्ट्रार की तरफ से इसको भेजा गया है और आपकी मैदानगढ़ी, इग्नू मैदानगढ़ी में से इसको इशू किया गया, यानी कि आपका जो मार्कशीट है, आपका जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट है वो कहाँ से इशू किया जाता है, इग्नू के मेन मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर से सेंड किया जाता है। ठीक, उसके बाद आगे अगर हम बात करें, आगे हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो ये है कि आपकी जो मार्कशीट होती है वो इग्नू जो होता है आपकी सिर्फ फाइनल ईयर की मार्कशीट भेजता है, यानी कि फाइनल ईयर जब आपका कंप्लीट हो जाता है तो उसी में ही आपका फर्स्ट ईयर भी, सेकंड ईयर की भी, थर्ड ईयर भी, तीनों के जो मार्क्स होते हैं वो एक साथ एक बार में आपको भेज देता है। ठीक, फर्स्ट ईयर की आपको अलग मार्कशीट नहीं मिलती, ना सेकंड ईयर की मार्कशीट जो होती है आपको अलग, अ, इग्नू की तरफ से भेजी जाती है। अगर आप स्पेशली रिक्वेस्ट करें, लिखित में कुछ दे या आप उनसे ऑर्डर मांगे तो हो सकता है इस केस में कि आपको फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की जो है वो स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स जो है वो आपको एक पन्ने पर वो दे दे। लेकिन जो होता है आपके घर में जो आती है वो मार्कशीट होती है, वो फाइनल मार्कशीट होती है जिसमें आपका पहला year, second year, third year या जितने भी ईयर या सेमेस्टर आपके रहे हैं उन सबको एक साथ में आपको मार्कशीट के अंदर दिया जाता है। उसके बाद दूसरा बात करें तो आपका जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो होता है वो भी मार्कशीट के साथ आता है, फाइनल मार्कशीट के साथ आता है। ये तब तक वैलिड होता है जब तक कि आपको डिग्री जो है आपकी नहीं आई। आपकी जब डिग्री आ जाती है तो आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट की जगह पर अपनी डिग्री जो होती है वही हमेशा के लिए वैलिड रहती है और उसी को ही हर जगह दिखाते हैं जहाँ भी ज़रूरत हो।
ठीक, तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट तब तक वैलिड होता है जब तक कि आपकी डिग्री आप तक नहीं पहुँची। उसके बाद है आपकी जो MARKSHEET जो होती है, जिस दिन आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट हुआ, मान लीजिए आज 30 नवंबर 2022 को आपका ग्रेड कार्ड पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया, ठीक, तो 30 नवंबर से अब आप 40 दिन, 30 से 40 दिन लगा लीजिए। पहले जो होता था 15 से 20 दिन के अंदर ही आ जाता था, लेकिन ये कोरोना के कोविड पेंडेमिक के बाद से जो डेट है उसमें स्टूडेंट जो है एवरेज टाइम उसका बढ़ गया है, जहाँ पर 30 से 40 दिन का समय इग्नू ले रहा है आपको आपकी डिग्री आपके घर तक पहुँचाने के लिए। तो मान लीजिए 30 नवंबर को अगर आपका ग्रेड कार्ड पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया, जिसमें सभी असाइनमेंट, प्रैक्टिकल, प्रोजेक्ट, आपका थ्योरी एग्जाम सभी तरीके का कंप्लीट हो गए, तो आपका यानी कि 5 से 10 जनवरी तक आपकी जो MARKSHEET है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, वो आपके घर तक पहुँचा दिया जाएगा। ठीक, अब MARKSHEET जो होती है वो इग्नू के मैदानगढ़ी के द्वारा भेजी जाती है और अगर आपका जो पोस्ट ऑफिस है वो आपका ADDRESS नहीं ढूंढ पाता है, इसमें ये चीज़ ध्यान ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि आपका जो MARKSHEET है वो आपके घर तक तभी आएगा जब आपका ADDRESS सही हो, इग्नू में सही तरीके का ADDRESS जो है रजिस्टर किया गया हो। आपको अगर नहीं पता कि आपने क्या ADDRESS लिखा था, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप पहले कहीं और रहते थे, आप कहीं और रहते हैं, तो इस केस में आप सीधा गूगल में इग्नू एडमिशन स्टेटस डालिए और वहाँ पर राइट हैंड साइड में आपकी सारी इन्फॉर्मेशन होगी, आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपने कब कोर्स में एडमिशन लिया था, कब तक की आपके एडमिशन की वैलिडिटी है, उसमें आपका ADDRESS और ईमेल आईडी भी दी होगी, उनको चेक कीजिए आपके ADDRESS सही है या नहीं, आपका ADDRESS सही है या नहीं और आपकी ईमेल आईडी सही है या नहीं, ये सारी चीज़ें जानकारी आप चेक कीजिए। अगर वो सही नहीं है तो आपको क्या करना होगा, उनको ठीक कही कीजिए, अपनी ADDRESS को सही कीजिए ताकि आपकी जो MARKSHEET वगैरह है वो टाइम पर सही तरीके से आपके पास आ पाए। ठीक, अगर पोस्ट ऑफिस जो है वो नहीं ढूंढ पाता है आपका ADDRESS, तो वो क्या करता है, वो जो सारा का सारा आपका जो भी है MARKSHEET है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, वो वापस आपके जो रजिस्ट्रार है इग्नू मैदानगढ़ी वहाँ पर पहुँचा देता है। अगर 30-40 दिन हो चुके हैं आपके ग्रेड कार्ड अपडेट हुए, आपकी MARKSHEET आपके घर तक नहीं आई, तो उसके बाद आप 2 वीक का और इंतज़ार कीजिए। अगर 2 वीक के अंदर भी आपकी MARKSHEET जो है वो आपके घर तक नहीं आती और 2 महीने तक का टाइम हो गया आपका ग्रेड कार्ड अपडेट हुआ, आपकी MARKSHEET आप तक नहीं पहुँची, अगर 2 महीने से ज़्यादा हो जाते हैं और आपकी डिग्री, आपकी MARKSHEET जो है वो आपके घर में नहीं आई है, तो आप इग्नू के मैदानगढ़ी भी जाकर पता कर सकते हैं, क्योंकि जो MARKSHEET होती है अगर वो आपके घर तक नहीं पहुँचा पाया पोस्ट ऑफिस, तो वो वापस वहीं पहुँचा देता है जहाँ पर से वो रिलीज़ की गई है, जहाँ पर से MARKSHEET आई है। तो आपके जो मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर है वहाँ पर वो MARKSHEET पहुँचा दी जाती है अगर ज़्यादा टाइम हो गया और आपकी MARKSHEET आपके घर में नहीं आई। काफ़ी सारे स्टूडेंट रीजनल सेंटर में भी जाकर पता करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनकी तरफ से ज़्यादातर रीजनल सेंटर की तरफ से एक ही जवाब वापस दे दिया जाता है कि आपके जो मेन हेडक्वार्टर्स है वहाँ पर से ही डिग्री या MARKSHEET जो होती है रिलीज़ की जाती है, तो इसलिए आपको वहाँ पर जाकर पता करना होगा। ठीक, उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो आप डुप्लीकेट MARKSHEET के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। डुप्लीकेट MARKSHEET जो होती है वो किस तरीके से आ, आपको फॉर्म भरना होता है, क्या पूरा प्रोसीजर होता है, उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप चाहे तो डुप्लीकेट MARKSHEET भी मंगवा सकते हैं। उसके बाद जैसे कि मैंने बताया आपको कि इसमें जो मेन खेल है, इसमें जो मेन पॉइंट है वो यही है कि आपका ADDRESS सही लिखा होना चाहिए। अगर आपका ADDRESS सही लिखा हुआ है तो आपका जो पोस्ट ऑफिस है वो आपकी डिग्री जो है, आप, आपकी डिग्री, आपकी MARKSHEET सब कुछ आपके घर में पहुंचा देगा। चेक कीजिए कि आपका जो एडमिशन स्टेटस के अंदर आपका ADDRESS है वो सही है या फिर नहीं। अगर सही नहीं है तो उसको ठीक करवा लीजिए। उसके बाद अगर आप MARKSHEET की कंप्लेंट भी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा। पॉइंट नंबर नाइन को देखिए, यहाँ पर point number nine convocation at the rate IGNOU dot A C dot in issue of degree का जो है वो इस पर कॉल किया जाता है, इस पर मेल किया जाता है। उसके बाद अगर आपकी पॉइंट नंबर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन देखिए, अगर आपका मास्टर्स की MARKSHEET का इशू है तो M D result at the rate IGNOU dot A C dot in पर कंप्लीट कीजिए। बैचलर डिग्री का MARKSHEET का इशू है तो B D result at the rate IGNOU dot A C dot in पर कंप्लेंट कीजिए। डिप्लोमा का है तो D P result at the rate IGNOU dot A C dot in पर कंप्लेंट कीजिए। CERTIFICATE का है तो C P result at the rate IGNOU dot A C dot in पर आप कंप्लेंट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर भी कंप्लेंट कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं तो। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।